आज हम सिक्स और फोर से peacock यानी कि मोर बनाना सीखेंगे। पहले सिक्स लिखेंगे, फिर उसके नीचे फोर। अब सिक्स का जो स्टार्टिंग पॉइंट है वहाँ पर हम मोर का फ्रंट मुंह बनाएंगे और इसके बाद हम मोर यानी कि peacock की शेप्स बनाएंगे जिससे कि ये अच्छा लगे। peacock हमारा नेशनल बर्ड है India का और ये देखने में भी बहुत सुंदर होता है, बहुत अट्रैक्टिव होता है। इसकी जो बीक, जो चोंच होती है, ये भी बहुत अच्छी होती है, रेड कलर की। हमें बहुत पसंद है मोर। इसमें बीच में किसी भी तरह का ड्राइंग या डिज़ाइन आप बना सकते हो और इसको अपने हिसाब से जैसा चाहो वैसे डेकोरेट कर सकते हो। इमेजिनेशन के बेस पर भी जो peacock है वो बहुत सुंदर बनता है। तो ये स्टार्टिंग जो बिगिनर्स हैं उनके लिए इजी तरीका है peacock बनाने का। ये मोर के पंख होते हैं, ये सभी को पसंद होते हैं, आपको भी पसंद होंगे। तो इसकी जो शेप है उसको हम पहले दो छोटे-छोटे सर्कल और फिर पंखुड़ी की तरह इसे बनाकर इसकी शेप देते हैं। peacock जो मोर होता है ये वाइट, स्काई ब्लू, ग्रीन अपनी मर्ज़ी से आप बना सकते हो। येलो, मैं इसे स्काई ब्लू कलर का बना रही हूँ। स्काई ब्लू कलर में मोर बहुत अच्छा लगता है, इसलिए हम इसे स्काई ब्लू कलर कर रहे हैं। इसमें आप चाहो तो और कलर भी कर सकते हो, yellow colour, orange colour, pink colour, parrot colour, green colour, जिस भी कलर में आप मोर को बनाओगे वो बहुत अच्छा लगेगा, बहुत अच्छा अट्रैक्टिव लगेगा। इसकी जो पंख हैं उसमें येलो कलर बहुत अच्छा लगता है। आप चाहो तो इसको अलग-अलग, जैसे मैंने जो बाहर की इसकी पंखुड़ी वाला जो हिस्सा है उस पर मैंने येलो कलर किया हुआ है। आप बीच वाला सर्कल है उस पर भी येलो कलर कर सकते हो। बाहर की तरफ आप पर्पल कलर और बिल्कुल सेंटर में आप रेड कलर दे सकते हो।
तो इसमें कलर करना बहुत अच्छा लगता है मोर में। तो इसको हम ग्रीन कलर के इसके पंख बनाएंगे जो आप सबको पसंद हैं peacock के। तो इसको डिज़ाइन की तरह डेकोरेट करके हम मोर को बहुत अच्छा बनाएंगे। आप ये बनाने की कोशिश करना, मोर बनाने की, जिस तरह से भी आपको अच्छा लगे उस प्रकार आप बना सकते हो। इसमें कलर भर सकते हो। इसकी चोंच और इसकी जो इसकी चोंच रेड कलर की होती है और इसकी जो लेग्स होती हैं ये येलो कलर इसमें हम भरेंगे। और इस तरह से मोर को ये देखो बीच में हमने येलो कलर करके इसको डबल मल्टी कलर में कर दिया है। आप चाहो तो इसमें ऑरेंज कलर भी इसके ऊपर कर सकते हो। मोर देखने में बहुत अच्छा लगता है। अब हम इसके जो इसके पंख बनाए हुए हैं तो इन पंखों को डेकोरेट करने के लिए आप साइड में हल्की हल्की सी शेडिंग किसी भी कलर से दे सकते हैं। जैसे मैं इसमें ब्लू कलर में ये शेडिंग दूंगी। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।
Thank you.